Awadh Ojha शिक्षा के क्षेत्र में बड़ा नाम और अब वो राजनीति में कदम रखने वाले हैं। जी बिल्कुल सही सुना आपने। इस तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं कि Awadh Ojha सर लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं और वो भी भारतीय जनता पार्टी से। क्या है पूरा माजरा, आइए समझते हैं। नमस्कार, मैं महिमा शर्मा, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar। बीते कुछ वक्त से सोशल मीडिया पर एक फोटो काफी वायरल हो रही है जिसमें Awadh Ojha उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के साथ नजर आ रहे हैं। एक और फोटो है जिसमें वो मंत्री दिनेश शर्मा के साथ हैं। अब अटकलें ये लगाई जा रही हैं कि कैसरगंज सीट से Awadh Ojha चुनाव लड़ सकते हैं। दिलचस्प बात यह है कि कैसरगंज brijbhushansharansingh की सीट है। वही brijbhushan जो कुछ वक्त से विवादों में घिरे हुए थे। बता दें कि हाल ही में BJP ने अपने लोकसभा चुनाव के उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की थी, लेकिन उसमें कैसरगंज सीट का जिक्र नहीं था। यूपी की इक्यावन सीटों पर प्रत्याशी घोषित हो चुके हैं। वहीं कैसरगंज पर Awadh Ojha और brijbhushan के बीच पेच फंस चुका है। brijbhushan पर भले ही आरोप है, लेकिन राजनीति में उनकी पकड़ जग जाहिर है। अब अगर BJP brijbhushan का टिकट काटती है तो brijbhushan शांत तो नहीं बैठेंगे और इसलिए एक और अटकलें लगाई जा रही हैं कि Awadh Ojha कैसरगंज के अलावा इलाहाबाद सीट से चुनाव लड़ सकते हैं, क्योंकि BJP हमेशा पूरी तैयारी के साथ चुनावी मैदान में उतरती है। इलाहाबाद सीट से Awadh Ojha को लड़ाने का तर्क ये भी है क्योंकि इलाहाबाद छात्रों का गढ़ है और ओझा सर शिक्षक हैं, इसलिए इसके अलावा अगर जाति की राजनीति देखें तो इलाहाबाद सीट से BJP ब्राह्मण उम्मीदवार उतार सकती है, क्योंकि पिछली बार उन्होंने रीता बहुगुणा जोशी को उतारा था। अब इस वजह से ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं कि Awadh Ojha को इलाहाबाद से सीट मिल सकती है। ऐसी खबरें भी सामने आ रही हैं कि Awadh Ojha दिल्ली हाईकमान से मिलने भी पहुंचे थे ताकि उन्हें टिकट दी जा सके। Awadh Ojha ऑनलाइन दुनिया के बेहतरीन टीचर्स और मोटिवेशनल स्पीकर्स में गिने जाते हैं। साथ ही उनके अलग-अलग इंटरव्यूज में अलग-अलग बयान हैं। किसी में उन्होंने कहा है कि उनका राजनीति में जाने का कोई इरादा नहीं है और वो बस अपना स्कूल खोलना चाहते हैं, तो वहीं कहीं पर उन्होंने कहा है कि उनकी चुनाव लड़ने की इच्छा है और वो जरूर चुनाव लड़ेंगे। अब उन्हें कैसरगंज या इलाहाबाद से टिकट मिलता है या फिर ये सब महज अटकलें हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AajKiKhabar।